China के बुरे दिनों की शुरुआत हो गई है। उन्होंने Sudhir Choudhary को टारगेट करते हुए एक वार्निंग लेटर दी है, एक कड़ा विरोध दर्ज कराया है, जिसके अंदर उन्होंने बोला है कि Taiwan के साथ में अगर आपने किसी भी तरीके का इंटरव्यू किया तो यह आपके लिए ठीक नहीं होगा। चीनी दूतावास की तरफ से एक लेटर इशू हुआ है और उन्होंने किसी भी प्रकार से ताइवानीज अथॉरिटी के साथ में बिना उनकी मर्जी के, बिना उनकी परमिशन के किसी भी प्रकार का इंटरव्यू नहीं दिखाने की बात कही है। एक और चीज जो अभी तक इंडिया के अंदर चल रही थी मगर बाकी नहीं मान रहे थे, वो इस लेटर के अंदर China ने खुद ने स्वीकार कर ली है। China ने कहा है कि इंडिया गवर्नमेंट की जो लॉन्ग स्टैंडिंग पोजीशन यानी कि आज तक का जो रवैया रहा है, उस प्रकार से उन्होंने कभी भी इस प्रकार की हरकतों को बढ़ावा नहीं दिया है। Taiwan को लेकर इंडिया का अभी तक जो रवैया था कि वो ज्यादा उनसे रिलेशंस मेंटेन नहीं करता था क्योंकि China नाराज हो सकता था। हम भी यही कह रहे हैं कि 1960 से लेकर 2020 तक का जो समय था उसके अंदर जो रवैया था वो 2020 के अंदर नहीं चल रहा। यहां पर साफ तौर पर 2020 का भारत अलग दिखाई दे रहा है। मामले की शुरुआत में WION स्टूडियो के अंदर Taiwan के फॉरेन मिनिस्टर का एक इंटरव्यू हो जाता है। यहां पर साफ तौर पर लिखा हुआ है रिपब्लिक ऑफ China यानी कि Taiwan. रिपब्लिक ऑफ China यानी कि Taiwan ही असली चीन था। थोड़े समय के अंदर कम्युनिस्ट पार्टियों ने आकर वहां पर कब्जा कर लिया था, बेदखल कर दिया था, वहां के लोगों को गुलाम बना लिया था। सिक्योरिटी काउंसिल की रिपोर्ट के अंदर आप देख भी सकते हैं कि China ने 16 बार वीटो पावर का इस्तेमाल किया है, जिसके अंदर सबसे पहली बार जो उसने वीटो पावर का इस्तेमाल किया था उस समय रिपब्लिक ऑफ China यानी कि आरओसी के हिसाब से किया था। अब यहां पर आप ये देखिए कि Taiwan अपने आप को आरओसी यानी कि असली China कहता है, जिसका बाकी जो बचा हुआ हिस्सा है जिसको मेनलैंड China कहते हैं, उसके अंदर कम्युनिस्ट ताकतों ने उस पर कब्जा कर रखा है, वहां के लोगों के ऊपर बेहताशा जुल्म कर रहे हैं। चीनी दूतावास के बोर्ड के ऊपर भी आप देख सकते हैं, वहां पर लिखा है embassy of the People's Republic of China, जबकि Taiwan के अंदर लिखा जाता है आरओसी यानी रिपब्लिक ऑफ China, वही रिपब्लिक ऑफ China जो कि यूनाइटेड नेशन का मेंबर था। बात आपको समझ में आ गई होगी कि यूनाइटेड नेशन का मेंबर होने के बावजूद China के अंदर रिवॉल्यूशन हो जाता है, वहां पर कम्युनिस्ट ताकतें आकर कब्जा कर लेती हैं, जो कि पूरी तरीके से अंतर्राष्ट्रीय नियमों के खिलाफ था, मगर कोई कुछ नहीं कहता। देखा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय कानून केवल मन का वहम है, इसके ज्यादा कुछ नहीं है। इस मामले को देखकर ऐसा ही लगता है। अब इस मामले को समझिए कि क्यों चीनी दूतावास ने Sudhir Choudhary को लेटर लिखकर अपने आप मुसीबत मोल ले ली है। इंडिया के अंदर कोई भी पत्रकार को कोई भी विदेशी ताकत जब भी टारगेट करती है तो उसका कद और ऊपर हो जाता है। पाकिस्तान वाले जिसको धमकाते हैं उसका कद और ऊपर हो जाता है और चीन जिसको धमकाता है उसका कद तो 10 गुना ऊपर हो जाता है। बाकी सारे के सारे चैनल वाले जो अलग-अलग रिपोर्टर्स हैं वो इस चीज से नाराज होंगे कि हमें क्यों नहीं धमकाया गया। इतनी बड़ी गलती China ने इसलिए की है क्योंकि वो अपने ईगो, अपने अहंकार में इस तरीके से डूबा था कि उसने पलकी शर्मा को सबसे पहले टारगेट किया, जो कि WION की एक वरिष्ठ पत्रकार हैं। China के अंदर महिलाओं की वैल्यू अच्छी नहीं है, फर्स्ट ग्रेड सिटीजन उनको नहीं समझा जाता, बड़ी डिप्लोमेटिक पोजीशंस में उनको जगह नहीं मिलती और वहां पे महिलाओं का ईगो नाम की कोई चीज नहीं होती। मगर इंडिया के अंदर नारी शक्ति के क्या हाल हैं वो आपको पता है। पलकी शर्मा एक हाईली एजुकेटेड फीमेल एंकर हैं जो पिलानी से पढ़ी हैं, सीरी स्कूल से पढ़ी हैं और उनके जो क्लासमेट्स हैं वो ये बताते हैं कि पलकी शर्मा के ईगो को हर्ट करना यानी कि आफत मोल लेना। तो चाइना को बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि किस प्रकार से एक महिला एंकर उनकी पोलों पर पोलें खोली जा रही हैं। उन्होंने टारगेट किया और उन्होंने सोचा कि इसके बाद में ये चुप होके बैठ जाएगी। चुप होके तो नहीं बैठी, उल्टा और ज्यादा चाइना के ऊपर रिपोर्टें बनने लग गई। पलकी शर्मा के क्लासमेट्स भी बताते हैं कि उनकी ईगो जब भी हर्ट होती थी वो शिकायतों का अंबार मैडम के पास ले जाती थी। उनकी एक खास मैडम मल्होत्रा मैडम हुआ करती थी। और इस बात से नाराज होकर बहुत सारे लड़के प्रिंसिपल के पास में गए और बोले कि हमारी शिकायतें इतनी ज्यादा हो रही हैं कि हमारा जीना दूभर हो जाता है। यहां पर वो प्रिंसिपल को आप Sudhir Choudhary समझ सकते हैं, मगर पलकी शर्मा ने वहां पर जाकर प्रिंसिपल के सामने खुलासा कर दिया कि ये सारे के सारे लड़के तो आपको गोपी कहते हैं। दूरदर्शन में तहकीकात नाम से सीरियल आता था जिसके अंदर मेन जासूस का साइड किक गोपी था, यानी सौरभ शुक्ला था। सौरभ शुक्ला के तरीके से ही प्रिंसिपल भी ढूंढ ढूंढ के गलतियों को निकाल लिया करता था, इसीलिए सारे के सारे लड़के उनके हाव भाव और कद काठी को देखकर गोपी कहा करते थे। उन लड़कों की भी जिस प्रकार से प्रिंसिपल के पास जाने से आफत आ गई थी, उसी प्रकार से चीनी दूतावास की Sudhir Choudhary को टारगेट कर कर आफत आ गई है। सबसे बड़ी आफत का नाम अर्नब गोस्वामी है, जो कि बहुत ज्यादा नाराज है कि उनको टारगेट क्यों नहीं किया गया। यह बात सीधे तौर पर टीआरपी की थी और पत्रकार को टारगेट नहीं करते तो वो बहुत ज्यादा खफा हो जाता है। चार चार चीनी दूतावास के लोगों को बिठाकर अर्नब गोस्वामी डिबेट कर सकते हैं और उनको बोलने तक नहीं देंगे। श्वेता सिंह भी चीन की सारे के सारे अद्भुत, अविश्वसनीय, अकल्पनीय चीजों को फर्जी करार दे सकती है। अमीश देवगन इस बात से नाराज होकर चीन को भाषा की मर्यादा रखने के लिए कह सकते हैं। दीपक चौरसिया तो पीपीई किट पहनकर चंद्रयान की रिपोर्टिंग कर चुके हैं, हाफ फेस हेलमेट पहनकर। और रवीश कुमार तो नहीं, ये कम्युनिस्ट को कुछ नहीं कहेंगे। कम्युनिस्ट विचारधारा और राष्ट्रवाद के बीच के अंदर ये जो झगड़ा चल रहा है चीन के अंदर, उसके साइड इफेक्ट्स इंडिया के अंदर भी देखे जाते हैं। Taiwan को राष्ट्रवादी और चीन को कम्युनिस्ट देश माना जाता है। आप ये जानते हैं कि हाल ही के अंदर China ने जब Taiwan का नेशनल डे इंडिया के अंदर नहीं सेलिब्रेट करने, उनकी किसी भी खबर के अंदर Taiwan को एज अ नेशन नहीं लिखने की बात कही थी, तो ना सिर्फ इंडियन मीडिया उनके खिलाफ हो गया था, बल्कि सोशल मीडिया एक्टिविस्ट भी उनके पीछे पड़ गए थे और इस प्रकार से पीछे पड़ गए थे कि Taiwan के नेशनल डे का केक तक काट दिया गया था। चीनी दूतावास के सामने ताइवान नेशनल डे के पोस्टर तक चिपका दिए गए थे और चीन ने कहा था कि यह आग से खेलने जैसा है और यह सिचुएशंस को खराब कर देगा। मगर क्या चाइना की दादागिरी को किसी ने माना? किसी ने नहीं माना। चीन के बुरे दिन चार बजे से सबसे ज्यादा बुरे दिन चल रहे हैं। पहली बात तो उन्होंने जो स्ट्रेटेजी लगाई कि महिला को टारगेट करेंगे, जैसे चाइना की जो महिलाएं होती हैं उनको टारगेट करते हैं, वो घर बैठ जाती हैं, यहां पर टारगेट किया तो उल्टा हो गया। दूसरी बात, उन्होंने मीडिया को टारगेट किया, एक मीडिया को टारगेट किया, बाकी सारे के सारी मीडिया चिढ़ जाएगी कि हमें टारगेट क्यों नहीं किया।
तीसरी बात, उन्होंने यहां पर ताइवान नेशनल डे नहीं मनाने के लिए लोगों को धमकाना शुरू किया तो लोगों ने उसका उल्टा रिएक्ट कर दिया। और चौथी बात, ये 1960 नहीं है, ये 2020 है। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।